तो जी आप में से काफ़ी से स्टूडेंट हो जिन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि ये जो कोर्स है full stack web development by PW skills ये कैसा है, इसमें क्या मुझे एनरोल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, एंड ये जो प्राइस आप जो देख रहे हो इस प्राइस पॉइंट पर ये क्या वर्थ इट है भी कि नहीं है। अब बता दो ये जो कोर्स है आपका ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, बट स्टिल आप में से कई सारे व्यूअर्स हो जो वेट कर रहे हो, आप सोच रहे हो कि हाँ जी ये कोर्स क्या परफेक्ट है कि नहीं है, क्योंकि आप अगर देखो तो कई सारे ऑनलाइन कोर्सेस है सिमिलर टू दिस, तो इसमें क्या खास बात है, ठीक है। तो एक जो ऑनेस्ट रिव्यू होने वाला है ना मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एक्चुअली एक स्टूडेंट है जिन्होंने कुछ ही दिनों पहले कोर्स परचेस कर रखा था, ठीक है। अब यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगा इनसाइट डिटेल्स कि हाँ जी देखिए लेक्चर्स कुछ ऐसे अपलोड हो रहे होते हैं, आपका जो भी होता है लाइक लाइव क्लास हो गया, रिकॉर्डिंग्स हो गया, आपका असाइनमेंट हो गया, क्विज हो गया, ठीक है। तो कैसे क्या चीज होती है एंड यहाँ पर और आपको क्या क्या चीज एक्स्ट्रा मिलता है जो कि जनरली बाकी सब जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो कि सिमिलर लाइक आपको वही मिलता है Full Stack Web Development, आपका फ्रंट एंड बैक एंड दोनों ही, उसमें कितना डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो कंप्लीट देखो, फिर भी कुछ डाउट रह जाता है एक कमेंट बॉक्स से आप कमेंट कीजिए, मैं ट्राई करूंगा जो भी बच्चे के लिए क्वेरी है रिस्पॉन्स करने का। तो यहाँ पर देखो जैसे क्या बताया गया, जॉब एश्योरेंस है। जॉब एश्योरेंस का मतलब क्या होता है, मतलब इसका यही होता है कि आप ये कोर्स जब कंप्लीट कर लोगे देन जो टॉप के जो कंपनी है लाइक एमएनसी हो गया या जो एक अच्छा प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी हो गया, वहां पर आपको इंटरव्यू देने का मौका मिलता है, ठीक है। असाइनमेंट आपको मिल रहा होता है, डाउट क्लियरिंग सेशन जो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑब्वियसली अगर डाउट क्लियर नहीं हो रहा तो कोई मतलब बनता है नहीं। 340 प्लस आवर्स क्लासेस, 340 घंटे का क्लासेस को यहाँ पर करवाया जाएगा। 40 प्लस प्रोजेक्ट, अब देखो ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप ये रेज्यूमे में ऐड कर सकते हो कि हाँ जी मैंने 14 प्लस प्रोजेक्ट कर रखे हैं, ठीक है। ऑब्वियसली जो इंटरव्यूअर काफी इंप्रेस होता है। यहाँ पर पीडब्ल्यू लैब एक्सेस मिलता है, मीन्स आपको कोई हाई फाई पीसी का रिक्वायरमेंट है नहीं, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो चीजें हैं ना आप उससे सब कुछ कर सकते हो, कुछ अलग से इंस्टॉलेशन वगैरह नहीं करना पड़ता है, सब कुछ इनबिल्ट आपको मिलता है, ठीक है। क्विज होता है हर एक जो मॉड्यूल है, कोर्स मटेरियल्स मिलता है आपको, ठीक है। रेज्यूमे बिल्डिंग, कि आपको रेज्यूमे कैसे डिजाइन करना चाहिए, कई ऐसे स्टूडेंट है जिनको रेज्यूमे बनाना आता नहीं है, कहाँ पर क्या चीज यूज करना चाहिए, कैसे आपका स्ट्रक्चर होना चाहिए, एंड होता क्या कि आपका जो रेज्यूमे रिजेक्ट हो जाता है जब आप कंपनी के लिए अप्लाई करते हो, तो काफी इंपॉर्टेंट है, कोई भी कंपनी अप्लाई कर रहे हो तो रेज्यूमे आपका कैसा है, ठीक है। करियर गाइडेंस की सपोज आपने कंप्लीट कर लिया तो लाइक आफ्टर क्या करना चाहिए मेरे लिए, मेरे क्या वर्थ इट है, तो एक अलग से गाइडेंस मिलता है। मॉक इंटरव्यू में सपोज आप इंटरव्यू जब देने वाले हो उसके पहले एक जस्ट ट्रायल होगा कि हाँ जी आपका इंटरव्यू कुछ ऐसा होता है, सो दैट आप फैमिलियर हो जाओ, ठीक है। एंड डिस्कॉर्ड कम्युनिटी भी है, आपको पता ही क्या चीज़ होता है, काफी हेल्पफुल होता है। तो जी ये कोर्स का करिकुलम है, आप देख सकते हो, एच टी एम एल है, गिट एंड गिटहब है, सी एस एस है, जावास्क्रिप्ट है, डी एस ए है, बूटस्ट्रैप है, डी एस ए आपका देन एक्सप्रेस है, रिएक्ट है, डेटाबेस है, नेटवर्किंग है, नोड जे एस है। अब देखो आप अगर कोई एक लो लेवल कंपनी के लिए अप्लाई करते हो तो वहां पर actually H T M L, C S S, JavaScript enough है। बट सपोज आपका टारगेट काफी हाई है, ten plus L P A, twenty plus L P A, then ये जो चीजें हैं ना आपका D S A, React, networking, database, Node JS, इस पर काफी फोकस किया जाता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि बस H T M L, C S S, JavaScript ही ना करे बल्कि और भी कुछ चीजें वो भी करके रख ले। एंड सिर्फ यही नहीं बल्कि आपको एसक्यूएल भी सिखाया जा रहा होगा, मोंगोडीबी, ठीक है, एंड आपको लाइक कई सारा प्रोजेक्ट पर भी काम करवाया जा रहा होगा सो that आप एक रियल टाइम प्रोजेक्ट बना सको। एंड यहाँ पर देखो आप कई सारे इंडस्ट्री प्रोजेक्ट भी सिखाया जा रहा होगा, लाइक क्लोन बनाना, ठीक है, लाइक आप देख सकते हो रेड बस का क्लोन हो गया, आपका जीमेल का क्लोन हो गया, कैपस्टोन प्रोजेक्ट हो गया, कैंगबैन बोर्ड यूजिंग रिएक्ट हो गया। अब यहाँ पर अक्सर एक प्रश्न आता है कि मुझको अगर कुछ डाउट अराइज होता है तो कुछ कैसे सॉल्व करना होगा। तो देखो सिंपली आप ईमेल सपोर्ट है आपका यहाँ पर, चैट सपोर्ट है, लाइव सपोर्ट है। सपोज आप जब लाइव क्लास करोगे तो पूछ सकते हो, आपको मैं दिखाऊंगा अभी जस्ट कि लाइक कैसे लाइव सपोर्ट होता है आपका, ठीक है। Then one is to one mentor support होता है, देन डिस्कॉर्ड सपोर्ट तो खैर है ही। एंड जैसे कि आपको मैंने बताया भी था कि लाइक आपको रेज्यूमे बिल्डिंग बनाना सिखाया जाएगा, प्लेसमेंट ट्रेनिंग दिया जाएगा। प्लेसमेंट ट्रेनिंग मीन्स कई सारी चीजें हैं कि आपको प्लेसमेंट में कैसे क्या चीजें करनी होती है, सब कुछ आपको बताया जाएगा। देन इंटरव्यू प्रिपरेशन, इंटरव्यू कैसे क्रैक करना चाहिए, सिर्फ कोर्स करवा के मतलब छोड़ नहीं चाहिए बल्कि इंटरव्यू तक आपको हेल्प किया जाएगा, ठीक है, जब तक आप एक अच्छा कंपनी क्रैक नहीं कर लेते। देन ऑब्वियसली सर्टिफिकेशन तो है ही, सर्टिफिकेशन काफी इंपॉर्टेंट है। मीन्स लाइक आप कर रहे हो तो सब प्रूफ क्या है। देखो वैसे प्रूफ के तौर पर तो आपका मेन प्रोजेक्ट ही होता है, कंपनी देखते है कि प्रोजेक्ट क्या की हो, बट ये सर्टिफिकेशन भी इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैं पर आता हूँ तो देख सकते हो आपका लास्ट क्लास अभी, मतलब मैं ये वीडियो जो शूट कर रहा हूँ आपका एटीन सितंबर को शूट कर रहा हूँ, ठीक है। आपका लास्ट क्लास सेवनटीन सितंबर को हुआ था सुबह साढ़े दस बजे, ठीक है। तो वहां पर बेसिकली हुआ क्या था, आप अगर क्लास मिस कर दियो आपको रिकॉर्डिंग में मिल जाएगा। तो लाइव क्लास में बेसिकली होता क्या कि आपको कुछ अगर डाउट रह जाता है आप वहां पर डिस्कशन कर सकते हो, ठीक है। लाइव क्लास भी होता है, डाउट सेशन भी होता है। तो लाइव क्लास में मतलब कि आपको पढ़ाया भी जाता है एंड वहां पर संग संग डाउट भी पूछ सकते हो, एंड डाउट सेशन पर सबका डाउट कवर किया जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो कुछ ऐसा आपका आपका लास्ट डाउट सेशन थर्टीन सितंबर को हुआ था एंड उससे पहले आपका सिक्स सितंबर को हुआ था। तो लाइक हर एक वीक में एक ना एक डाउट सेशन हो जाता है, ठीक है, जनरली। देन आपका लाइव क्लास रिकॉर्डिंग्स यहाँ पर मिल जाता है, अगर कुछ मिस कर दियो तो यहाँ पर देख सकते हो। तो सेक्शन वाइज डिवाइड किया गया है एंड लाइक आपका जो भी कुछ नोट्स हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर आपको नीचे मिल जाता है। कुछ अगर आपको पूछना होता है, मतलब एक अलग से डाउट रीजन होता है, वहाँ पर कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तो मैं काफी ब्रीफ में चीजें सिखाई जाती है, आप देख सकते हो, सिंपली यहाँ पर पढ़ सकते हो कि कैसे आपका कोर्स आगे बढ़ रहा होता है, ठीक है। तो काफी लंबा मतलब आपका लिस्ट यहाँ पर आपको मिलता है, ठीक है। अब एक सबसे मेन सवाल है कि हर एक स्टूडेंट के मन में रहता है कि इतना जो प्राइस है, जो भी प्राइस है ट्वेंटी के है ये पे करना क्या वर्थ इट है कि नहीं इस कोर्स के लिए? अब देखो ये वर्थ इट क्यों बन जाता है? वर्थ इट इसलिए बन जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको क्या यूनिक चीजें मिलता है जो कि बाकी सब प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड नहीं करते हैं। पहला, यहाँ पर आपको PW skills लैब का एक्सेस मिलता है। कई से स्टूडेंट स्टार्ट नहीं कर पाते हैं, हाई एक्सपेक्टेशन नहीं होता है, ठीक है। आप इसलिए कोर्स को एक्सेस कर सकते हो एंड सब कुछ चीज़ें काफ़ी आसानी से इंप्लीमेंट कर सकते हो। सेकेंडली, यहाँ पर पीडब्ल्यू जॉब फेयर मिलता है। मीन सपोज आप डिफरेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो, मतलब कोर्स कंप्लीट कर लोगे तो ऑब्वियसली आप तो जॉब तो चाहोगे ना, तो कहाँ से मैं जॉब अप्लाई करूँ, तो जॉब फेयर से कर सकते हो। थर्डली, आपको यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट मॉक इंटरव्यू करवाया जाता है। अब तो कई सारे प्लेटफॉर्म से जो मॉक इंटरव्यू के लिए लाइक दो हज़ार तीन हज़ार चार्ज करते हैं सिर्फ मॉक इंटरव्यू के लिए, तो आपका वो जो एक्स्ट्रा पैसे बच जाता है। एंड जैसे कि ये कोर्स में बताया गया है कि आपका ये जॉब एश्योरेंस प्रोग्राम से मीन्स कंप्लीट करते हो तो टॉप की जो कंपनी है वहाँ पर इंटरव्यू देने का आपको मौका मिलता है। एंड एक और खास बात है कि यहाँ पर जो भी कुछ चीज़ें है ना, आपको यहाँ पर टू इयर्स डैशबोर्ड के एक्सेस मिलता है। मीन्स आप ये कोर्स आज लाइक एटीन सितंबर 2023 को रजिस्टर करते हो, आपका 18 सितंबर 2025 तक आप सारी चीज़ों को एक्सेस कर सकते हो। मतलब कोर्स तो आपका लाइक बारह महीने में कंप्लीट हो जाएगा, बट एक्सेसिबिलिटी आपका दो साल तक रहेगा। तो कुछ ये चीज़ें जो कि मुझे बताना था, ठीक है। बाकी जिस बच्चे का अकाउंट है उसका फीडबैक मतलब अच्छा ही रहा है। सिंपली उसका यही कहना है कि हाँ, जो प्राइस पॉइंट पर जो मुझे चीज़ मिल रहा है तो काफ़ी अच्छा है। एंड ऑब्वियसली physics wallah स्टार्टिंग से ही ये चीज़ काफ़ी ध्यान रखा है कि लाइक आप जो भी कोर्स में रजिस्टर करते हो वो प्राइस के हिसाब से रहना चाहिए, अदरवाइज कोई मतलब बनता है नहीं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों ही मैटर करता है, एंड साथ ही साथ प्राइस कैसा है आपको यहाँ पर। तो यहाँ पर क्वालिटी तो है ही स्टार्टिंग से, साथ ही साथ काफ़ी कुछ चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलता है एंड प्राइस काफ़ी अफोर्डेबल है जो आपको चीज़ प्रोवाइड किया जा रहा है।